Hello everyone, welcome back. So आज हम इस ड्रामा का फिफ्थ पार्ट एंड ये इस ड्रामा का लास्ट पार्ट होगा, उसे एक्सप्लेन करने वाले हैं। सो, अगर आपने अभी तक इसके बाकी के पार्ट्स नहीं देखे हैं तो आई सजेस्ट पहले उसे देख लीजिए। So let's begin the explanation. So इसमें हमें सबसे पहले ये दिखाया जाता है कि वो यान फाइनली अपने कॉलेज से ग्रेजुएट हो जाती है और यहाँ पर मिस्टर सू उसे कॉन्ग्रेचुलेट करने आते हैं। इसके बाद वो अपने सभी फ्रेंड्स को मिस्टर सू से इंट्रोड्यूस करवाती है कि ये उसके बॉयफ्रेंड है। सब कुछ अच्छा चल ही रहा होता है, तब एक दिन वो यान जब अपने होटल से बाहर निकलती है तो वहाँ पर उसके अंकल मिलते हैं जो कि उसको बताते हैं क्या तुम्हारे डैड की हालत अब ठीक है। तभी वो यान कहती है कि कैसी हालत, डैड तो भले चंगे हैं। तभी वो बताते हैं कि तुम्हें पता नहीं है कि तुम्हारे डैड की भी सर्जरी हुई है एंड वो कितने क्रिटिकल कंडीशन से गुजर रहे हैं। तभी वुयान को पता चलता है कि उसके डैड का ऑपरेशन हो चुका है। इसके बाद अपनी मॉम को कॉल लगाती है। तभी उसकी मॉम कहती है कि उन्हें लगा शायद वुयान को और भी ज़्यादा ज़रूरी काम होंगे जैसे कि उसके बॉयफ्रेंड। तभी वुयान कहती है कि मॉम मैं भी इस फैमिली का पार्ट हूँ, आपको मुझे बताना चाहिए था कि डैड इतनी ज़्यादा बीमार है। इसके बाद अपना सामान पैक करने के लिए भागती है। यहीं पर जब मिस्टर सू के घर जाती है तो वो देखती है कि वहाँ मिस्टर सू की सिस्टर बाहर निकलती है एंड इसके बाद शायद वुयान को मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाती है। मिस्टर सू से पूछने पर मिस्टर सू कहते हैं कि वो कोई भी नहीं है। तभी वुयान को लगता है शायद ये मुझसे कुछ छुपा रहे हैं। इसके बाद वुयान अपना जल्दी जल्दी सामान पैक करने लगती है एंड इनमें सिचुएशन काफ़ी ऑकवर्ड थी। इसके बाद मिस्टर सू उसे जाने नहीं देते। तभी वुयान कहती है कि आप कितने सेल्फिश हैं, कभी कभी तो बात समझिए। तभी वुयान उन्हें बता भी नहीं पाती कि उसकी डैड की सर्जरी होने वाली है, इसलिए वो यहाँ से जा रही है। और उसे अगले दिन दरअसल मिस्टर सू के पेरेंट्स से भी मिलना था। तभी मिस्टर सू चाहते थे कि वो अभी कहीं ना जाए। उसे रोकने पर इनकी लड़ाई बढ़ती जाती है एंड वो यान मिस्टर सू के रोकने पर नहीं रुकती है, वहाँ से चली जाती है। तभी मिस्टर सू वहाँ से वो यान एंड अपनी तस्वीर फेंक कर गिरा देते हैं। इसके बाद वो यान वो गिरी हुई तस्वीर उठाती है एंड वहाँ से चली जाती है। यहाँ पे वो यान अपने डैड से मिलती है और साथ साथ में उसकी मॉम की एंड उसके बीच की जो कंडीशन थी वो काफ़ी अच्छी नहीं थी। उसकी मॉम उसे काफ़ी भला बुरा सुनाती हैं क्योंकि वो उसे काफ़ी नाराज़ थी, क्योंकि उन्हें लगता था कि वो यान शायद एक अच्छी डॉटर नहीं है। अगर उसे ऐसा लगता तो कभी ना कभी अपनी मॉम को विजिट करने तो आती, क्योंकि उसकी मॉम ने उसे काफ़ी दिनों से कॉन्टैक्ट नहीं किया था। इसके बाद अपनी मॉम से काफ़ी सॉरी बोलती है, पर यहाँ पर उसके डैड उसे बताते हैं कि उसकी मॉम ने बताया कि उसका एक बॉयफ्रेंड है। तो ये वो यान कहती है कि हाँ। तभी वो कहते हैं कि मुझे ये भी बताया कि वो विजुअली इम्पेयर्ड है, पर तो वो कहते हैं कि ये चीज़ ज़्यादा मैटर नहीं करती, बस ये चीज़ मैटर करती है क्या तुम उसे पसंद करती हो बहुत ज़्यादा, तो बस बस तुम लोगों की लाइफ तो अच्छी होगी। इसके बाद वो यार अपने डैड का काफ़ी ख्याल रखती है, पर उसकी मॉम की नाराज़गी अभी चलती रहती है। साथ में मिस्टर सू के डैड की हालत काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो चुकी थी, तो मिस्टर सू अपने डैड को विजिट करने के लिए जाते हैं। यहाँ पर अपने डैड को इस हालत में देखकर एंड सारी आवाज़ें सुनकर मिस्टर सू को अचानक से पैनिक होने लगता है। इसके बाद वो भी बीमार पड़ जाते हैं। उनके डैड की सर्जरी तो सही जाती है एंड वो बाद में सही हो भी जाते हैं, पर मिस्टर सू भी वुयान को काफ़ी याद कर रहे थे। शाओलू वुयान को कॉल करती है क्या वो मिस्टर सू को विजिट करने के लिए आ सकती है।
तभी वो यान इसके लिए तैयार हो जाती है। इसके बाद वो ये भी बताती है कि उनकी डैड की अभी सर्जरी हुई है तो वो काफ़ी ज़्यादा ट्रॉमा में है। इसके बाद वो यान डिसाइड करती है कि वो एक बार उन्हें विजिट तो कर ही सकती है। तभी अपने डैड से परमिशन लेती है तो उसके डैड कहते हैं कि कोई बात नहीं, एक दिन के लिए तुम उन्हें विजिट करने के लिए जा सकती हो एंड इसमें कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है। जब सू से मिलने के लिए जाती है तो यहाँ पर झगड़ा फिर से हो जाता है। तभी यहाँ पे वो यान अपनी सारी सिचुएशन एक्सप्लेन करती है कि वो कितने ज़्यादा हार्ड टाइम से गुजर रही है। मस्ती है कि मिस्टर सू उसके लिए मैटर करते हैं बट उसकी फैमिली से ज़्यादा नहीं। तभी मिस्टर सू से रोकने की कोशिश भी नहीं करते और वो यान वहाँ से चली जाती है। वुयान के लिफ्ट से जाते ही मिस्टर सू से ढूंढते ढूंढते आते हैं एंड वो काफ़ी लड़खड़ा रहते हैं, मतलब उनकी हालत अभी तक सही नहीं थी। यहाँ पर जब वुयान की मॉम उठती हैं तो देखती हैं उनके डैड दरअसल होश में नहीं है। डॉक्टर से बुलाने पर उन्हें पता चलता है कि उसके डैड दरअसल अब इस दुनिया में नहीं रहे। इसके बाद उसकी मॉम को काफ़ी बड़ा शौक लगता है। यहीं भी वुयान हार्ट ब्रेक होकर दरअसल अपने घर की बिल्डिंग पर ड्रिंक करने के बाद फुली ड्रंक हो जाती है। काफ़ी लोगों के फ़ोन करने के बाद भी फ़ोन नहीं उठाती एंड वो लास्ट टाइम अपने डैड से भी नहीं मिल पाती। जब वो अगले दिन नीचे उतर कर आती है तो मिस्टर सू उसका वेट कर रहे होते हैं उसकी बिल्डिंग के बाहर। तभी मिस्टर सू से रोकने की कोशिश करते हैं पर वुयान कहती है कि आज से उनका रिश्ता यहीं पे ख़त्म, वो अभी जा रही है एंड शायद वो कभी लौट कर नहीं आएगी। दरअसल उसे पहले ही विहाओ ने कॉल कर दिया था कि उसके डैड दुनिया में नहीं रहे। इसके बाद अपने घर जाकर अपनी मॉम से सॉरी बोलती है पर उसकी मॉम उससे अब भी उससे नाराज़ थी क्योंकि वो लास्ट टाइम तक अपने डैड से नहीं मिल पाई। उसकी मॉम ने उससे कहा था कि प्लीज़ ना जाए बट वुयान चली गई। इसका गिल्ट अभी तक वुयान के मन से नहीं जा रहा था। वुयान डिसाइड करती है कि अब अपने होम टाउन में रहकर ही कुछ काम करेगी एंड वो जब भी आएगी जब कुछ सक्सेस पा लेगी। इसके बाद डिसाइड करती है कि अब उसे एक जिम्मेदार इंसान की तरह काम करना होगा क्योंकि अब वही है जो अपने घर को चला सकती है। तो सू एक डॉक्टर को विजिट करते हैं, तभी डॉक्टर उन्हें बताते हैं कि वो काफ़ी ज़्यादा लकी हैं। दरअसल अभी एक डोनर की आईज उनके लिए अवेलेबल हैं, इसलिए उनकी सर्जरी जल्दी हो सकती है पर इसमें काफ़ी ज़्यादा रिस्क रहेगा। तभी मिस्टर सू कहते हैं कि वो इसके लिए ज़रूर तैयार हैं क्योंकि वो उसे खो चुके हैं जिसे वो हमेशा से देखना चाहते थे। वो चाहते हैं कि अब सब कुछ ठीक हो जाए। यहाँ पर श्यालू एंड उनकी सिस्टर भी होती है, वो सारी चीज़ें देख सकते थे। इसके बाद अपने घर आते हैं एंड खुद के एंड वुयान की मूवमेंट्स याद करते हैं। वो वुयान को आप भी काफ़ी ज़्यादा पसंद करते थे बट शायद उनकी नीड से वुयान काफ़ी दूर थी। वुयान की बेस्ट फ्रेंड की शादी वीहाओ से हो जाती है। तभी वुयान इन दोनों के लिए काफ़ी ज़्यादा खुश थी। इसके बाद अपने घर पर आती है तभी उसकी मॉम उसे ब्लाइंड डेट पे जाने के लिए फोर्स करती हैं। तभी वो कहती हैं तुम्हारे सारे फ्रेंड अब शादी कर रहे हैं तो तुम्हें भी करनी चाहिए। तभी वुयान कहती है कि मॉम इससे क्या होगा, मुझे कोई पसंद नहीं आने वाला। तभी उसकी मॉम कहती है कि ब्लाइंड डेट पे जाने में क्या जाता है। जब वो यान अपनी ब्लाइंड डेट पे जाती है तो वहाँ पर मिस्टर सू की एंट्री होती है एंड जब मिस्टर सू वुयान का नाम सुनते हैं तो वापस वुयान के पास भाग कर आते हैं। तो ये वुयान से कहते हैं कि मुझे तुमसे बात करनी है। तो ये वुयान अपने बगल में खड़े इंसान को as a boyfriend mister Su से इंट्रोड्यूस करवाती है। तो मिस्टर सू को इस पर घंटा भी यकीन नहीं था। इसके बाद वो वुयान को लेकर बाहर जाते हैं और उससे बात करने लगते हैं। तो वुयान कहती है कि सब कुछ पहले ही ख़त्म हो चुका था तो I don't think कि अब कुछ बचा भी है बात करने के लिए। तो मिस्टर सू कहते हैं कि हाँ राइट, वैसे भी मैं यहाँ पर तुम्हारे लिए थोड़ी आया हूँ, मुझे और भी सारे काम हैं। एंड ये बात उनके रिलेशनशिप को काफ़ी दूर ले जा रही थी।
वो यान मिस्टर सू को अभी नहीं भूल पाई थी एंड मिस्टर सू वुयान को काफ़ी पसंद करते थे। तब वुयान मिस्टर सू से मिलने का डिसाइड करती है। इसके बाद वो उनसे मिलने के लिए उनकी कंपनी जाती है। यहाँ पर मिस्टर सू अपनी काफ़ी लंबी चौड़ी मीटिंग कर रहे थे एंड उनका वेट करते करते वुयान वहीं पर सो जाती है। तभी मिस्टर सू उसे बिना जगह उसे उठाकर अपने घर ले जाते हैं। यहाँ पर उसे आराम से सुला देते हैं एंड उसे एक बार किस भी करते हैं। इसके बाद वो यहाँ पर अपने कलीग से कहते हैं कि वुयान जाके होगी तो उसे खाने की ज़रूरत होगी, दरअसल वो बहुत खाती है। इसके बाद जब उसके लिए खाना लेकर जाते हैं तो वुयान वहाँ से गायब थी। जब वुयान दूसरी ब्लाइंड डेट पे जाती है तो मिस्टर सू को इसका पता चल गया था। इसके बाद वो वुयान को वहाँ से बाहर निकाल के लाते हैं और कहते हैं कि तुम, तुम किसी के साथ भी ब्लाइंड डेट पर ऐसे कैसे जा सकती हो। तो वुयान कहती है कि किसी के साथ ड्रिंक करना एंड खाना खाना तो कैजुअल है एंड ये हम कर ही सकते हैं। मिस्टर सू कहते हैं कि ये मेरे साथ कैजुअल हो सकता है पर किसी अननोन इंसान के साथ नहीं। तभी वुयान कहते हैं कि ऐसे कैसे अननोन, उनके साथ ब्लाइंड डेट पर गई थी एंड मेरी मॉम ने वो ब्लाइंड डेट सेट की थी तो उन्होंने कुछ देखकर ही किया होगा। इसके बाद मिस्टर सू उसे फोर्सफुली किस करते हैं। तभी वुयान वहाँ से जाने लगती है तो मिस्टर सू उसे पीछे से हक करते हैं और वो उसे अपने दिल का सारा बखान सुना देते हैं कि वो शुरुआत से लेकर अब तक वुयान को कितना ज़्यादा पसंद करते हैं। दरअसल वो उसे कभी भी नहीं बुला पाए एंड उन्होंने अपनी सर्जरी इसीलिए करवाई क्योंकि उन्हें यकीन था कि अगर उनकी आइज़ वापस आ गई तो शायद उनकी मॉम उन्हें एक्सेप्ट कर लें, क्योंकि जब मिस्टर सू को उनकी मॉम ने फ़ोन किया था तो उसकी मॉम इसी बात के लिए अपोजिशन में थी क्योंकि मिस्टर सू विजुअली इम्पेयर्ड हैं, तो हमेशा से चाहते थे कि उनकी सारी फैमिली उन्हें एक्सेप्ट कर ले। मिस्टर सू वुयान का कहीं भी पीछा नहीं छोड़ते और वो उसे हर जगह फॉलो करते हैं। इसके बाद वो वुयान को लेकर बहुत ही बड़ी पार्टी में जाते हैं। यहाँ पर वुयान का हाथ नहीं छोड़ते एंड वुयान उनका हाथ छुड़ाकर बार बार भागने लगती है। तो मिस्टर सू कहते हैं कि तुम्हारे यहाँ से भागने में कुछ नहीं जाएगा तो तुम्हें यहाँ पे रुकना ही पड़ेगा। तो वुयान कहती है कि ठीक है, आप अपने फ्रेंड से बात कीजिए, मैं बगल में खाना खाना स्टार्ट करती हूँ, मतलब खाना नहीं जाना चाहिए बंदी का। इसके बाद जब वो फूड एंजॉय कर ही रही होती है तब एक बंदा आकर उसके पास खड़ा हो जाता है और वो कहता है कि क्या तुम वेटर हो यहाँ पर, क्योंकि तुम्हारा लो सा मेकअप एंड ये कैजुअल कपड़े, मतलब तुम यहाँ पर गेस्ट तो हो ही नहीं सकती। तभी वुयान कहती है कि हाँ वो यहाँ पर वेटर है, सारे फूड को चेक कर रही है कि कहीं उसमें पॉइजन ना हो। तभी वो कहता है कि तुमने सारा कुछ टेस्ट कर लिया। तभी वो कहती है कि हाँ हम सब कुछ टेस्ट कर लिया, सब में पॉइजन है तो तुम बीमार पड़ सकते हो, तो इसे ना ही खाओ तो अच्छा है। तो वो कहता है कि सच में तुम मिस्टर सू की गर्लफ्रेंड हो। तो वो कहती है कि तुम्हें इससे क्या मतलब। इतने में ही वुयान से सारा खाना गिर जाता है। तो भी वहाँ पर एक लेडी आकर वुयान पर चिल्लाने लगती है। दरअसल इनका मिस्टर सू पर वन साइडेड क्रश रहता है। तो वहाँ पर आ जाते हैं और कहते हैं कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई वुयान पर चिल्लाने की। तो वो कहते हैं कि मिस्टर सू ये आपकी फ्रेंड है क्या। तभी मिस्टर सू वुयान को यहाँ पर अपनी एज ए फियांसी इंट्रोड्यूस करवाते हैं। तभी वुयान कहती है कि फियांसी कब, ये कब हुआ। तभी मिस्टर सू कहते हैं कि तुम चुप रहो ना। तभी लोग शॉक हो जाते हैं कि मिस्टर सू की फियांसे ये कब बन गई? तो मिस्टर सू कहते हैं कि हाँ हाँ उन्होंने इनवाइट नहीं किया, पर जब वो वेडिंग होगी तो सभी को पर्सनली इनवाइट करेंगे, तो वेडिंग के लिए तैयार रहना सभी लोग। तभी उस लड़की का मुंह बंद हो जाता है और कहती है कि वेडिंग सच में इन दोनों की शादी होगी। इसके बाद जब वुयान बाहर निकलती है तो वो कहती है कि ये सब झूठ कहने की ज़रूरत क्या थी। तो मिस्टर सू कहते हैं कि वैसे भी मेरी फियांसे ही हो, तुम्हें याद है मैं पहले तुमसे क्या कहा था जब तुम मुझे छोड़ कर जा रही थी उससे कुछ टाइम पहले कि मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ, मतलब हमारी शादी हो गई अब। तो वुयान कहती है कि इट्स नॉनसेंस, ऐसा कभी होगा ही नहीं। इसके बाद इन दोनों में थोड़ा सा झगड़ा स्टार्ट हो जाता है। मिस्टर सू के काफ़ी यतन जतन करने के बाद वो यान से फाइनली एंड फाइनली इनका पैचअप हो ही जाता है। तभी वो यान एंड ये दोनों साथ ही रहना स्टार्ट करते हैं। इसके बाद वो यान डिसाइड करती है कि वो उन्हें ले जाकर अपनी मॉम से इंट्रोड्यूस करवाएगी। तभी मॉम पहली बार मिस्टर सू को देखती हैं एंड वो उनके चार्म पर पहले ही फिदा हो जाती है। तभी वो कहती है कि मिस्टर सू, तभी वो कहते हैं कि हाँ। यहाँ पर उनकी मॉम उन दोनों की शादी के लिए मान जाते हैं और कहती हैं कि मैं पहले के लिए सॉरी चाहती हूँ कि मैंने इतना कुछ कह दिया था, आप तो काफ़ी ज़्यादा हैंडसम हैं। तभी मिस्टर सू कहते हैं कि आप मुझे शर्मिंदा मत कीजिए। इसके बाद यहाँ पर मिस्टर सू वुयान की सारी फैमिली से मिलते हैं एंड काफ़ी ज़्यादा खुश होते हैं क्योंकि उनकी फैमिली काफ़ी ज़्यादा फ्रेंडली थी। तभी मिस्टर सू सभी से परमिशन मांगते हैं कि वो यहाँ से शादी करना चाहते हैं, तभी सभी परमिशन दे देते हैं। इसके बाद फाइनली मिस्टर सू एंड वुयान की शादी होती है एंड लास्ट में मिस्टर सू वुयान एंड उनकी एक छोटी सी एंड क्यूट सी बेबी को देखते हैं। तो इसी के साथ हमारा ये ड्रामा यहीं पे ख़त्म होता है एंड इसकी हैप्पी हैप्पी एंडिंग होती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट ड्रामा के साथ, तब के लिए bye bye, take care guys.